तो फाइनली इस इंटर रिल्वे की तरफ से एक बंपर वैकेंसी का ओपिसल नोटिपिकेशन जारी हो चुका है जी हाँ दोस्तों आप देख पाओगे 17.92.22 को इसका नोटिपिकेशन जारी करा गया है और इस वैकेंसी का जो लाश्ट अपलाई 16.02.22 रहने वाला है तो 16.02. वारी के पहले आपकी इस फ्रॉम को जमा कर देने होंगे तो इस वीडियो के एंड में आपको सारा कुछ जानकरी बताओगे किसा इस फ्रॉम को अपलाई कर पाओगे और साथी में आप देख पाओगे इसमें 24.22 पदों पर वैकेंसी निकाली गई है देखा जाए तो यह बड़ी भरती होने वाली है और इसके अंदर आप आसानी से सिलेक्शन हो जाओगे और यहां पे आपका सिलेक्शन मेरिट अधर पे होने वाला है तो आपको पता हुआ कि मेरिट बोले तो उसे हम कहते हैं जिसे मार्स बैसिस पे सिलेक्शन होता है और यहां पे आपका एकसान आसानी से हो जाएगा और यहां पे आप देख पाऊगे इस वैकेंसी की सारी कुछ जानकर यहां पे दी गई है और साथी मैं पोस्ट की बात करें तो यहां पे आपको पोस्ट मिलने वाली है ट्रेडर्स की और फिटर, वेल्डर, कारपेंटर, पेंटर, जेनरल, टेलर जेनरल, और इलेक्रिसियन, मेकानिस्ट, वेल्डर और यहां पे आपको काफी सारे पाज़ा पर वैकेंसी मिलने वाली है और यहां पे आपको मिलेगे टेकनिकल, नोन टेकनिकल और यहां पे आपको बहुत सारे वैकेंसी दी जाएगी और इस पीडियाप कर लेंगे इस वी इस vacancy का जो मिनिया में 15 years मांगी जा रही है और इस vacancy का जो maximum इसे रखा गया 24 years जीहां दोस्तों इस vacancy का जो age limit 15 से 24 years रहने वाली है और यहां पर जो reserve candidate है उनके लिए 5 साल और 3 साल के इस रिलाक्षन भी मिलने वाली है जीहां दोस्तों बहुत बड़ी भरती होने वाली है तो इस vacancy को apply कर पाऊगे लेकिन आपको 10 वी कखी में 50% मार रहने आनिवारी है यानि आप जो matrix exam दियो उसमें आपका 50% मार्ण रहना आनिवारी है तभी आप इस vacancy को apply कर पाऊगे अगर आपके maderict मे 300 plus mark है तो इस vacancy में आपका selection हो जाएगा अगर उससे कम है तो आपका selection होना ह पाईगा और इस वैकेंसी के अप्लिकेशन भी साब कुछ 100 रुपिया सभी केंडियेट देने होंगे जी हां दोस्तों सभी केंडियेट के लिए 100 रुपिया अप्लिकेशन भी समांगी जा रही है पेमेंट आपको ऑनलाइन द्वारा करना होगा और यहां पे आप देख पाऊ होगे अपलाई के सारी कुछ यहां में जानकारी दी गई है और साथ ही मैं आप देख पाऊगे इसका आपीसल अपसाइट भी मिंसन करा गया है तो आप आपीसल अपसाइट में जाकर बहुत जादा जानकारी ले पाऊगे